Cross cultural psychology, physiological arousal, arousal of what? Emotions. मैंने बात की थी इमोशंस के बारे में कि इमोशंस के तीन कंपोनेंट्स होते हैं, तीन हिस्से होते हैं। एक है किसी जज्बे को महसूस करना, जैसे खुशी है। दूसरा है उसकी वजह से जिस्म में तब्दीली होना, जिसे Physiological arousal कहते हैं। और तीसरा है उसका एक्सप्रेशन। हमने एक्सप्रेशन की भी बात कर ली, Physiological arousal की बात करते हैं कि हमारी न्यूरोबायोलॉजिकल बेसिस क्या है इमोशनल रिस्पॉन्स की। ये जो प्राइमरी इमोशंस हैं, anger, fear, pleasure, sadness and disgust, ये पांच को हम प्राइमरी कहते हैं। इनके कुछ फ़ायदे होते हैं। मसलन गुस्सा आएगा तो आप रिएक्शन करेंगे, अपने को बचाएंगे या दूसरे को बताएंगे कि मुझे अच्छा नहीं लगा ताकि वो आइंदा ऐसा ना करे। उदास होंगे तो आपको किसी ट्रेजिक चीज़ से या किसी चीज़ से कोप करने में मदद मिलेगी। खौफ जब होता है तो उसमें आप जान बचाते हैं। डिस्गस्ट होती है तो गंदी चीज़ नहीं खाते या गंदा काम नहीं करते। तो ये जो प्राइमरी इमोशंस हैं ये इंसानों में तब से हैं, शुरू से हैं, जब ये सोसाइटी इतनी इंडस्ट्रियलाइज या एडवांस नहीं हुई थी। तो ये इनकी फंक्शनल या एडेप्टिव वैल्यू है, ये हमें सर्वाइवल में हेल्प करते हैं, इनकी ये ख़ास सिग्निफिकेंस है। नेगेटिव इमोशंस जैसे एंगर और फियर है, ये अवॉइडेंस और डिफेंसिव बिहेवियर प्रमोट करते हैं, जबकि पॉजिटिव इमोशन जैसे प्लेजर है, उसके ज़रिए हाजमे की कुव्वत बेहतर होती है, चीज़ों को एक्सप्लोर करना, जाके ढूंढना, तलाश करना, उसको उससे मज़ा उठाना। ह्यूमन सेक्सुअल एक्टिविटी जो है वो एक प्लेजर वाला है, खाने की एक्टिविटी और नई नई तरह के बिहेवियर सीखना, ये सब जो है ये प्लेजर से निकलता है। इसलिए इमोशन और फीलिंग्स जो हैं वो हमारी स्टेबिलिटी और हमारा एडाप्टिव बिहेवियर जो अपने एनवायरनमेंट में उसमें काम आते हैं। इसीलिए इसकी एक न्यूरोलॉजिकल बेसिस है। जब तक जिस्म के अंदर से एक्टिव नहीं होती कोई चीज़, आपके बिहेवियर में या आपके चेहरे पे नहीं आती। मतलब भूख है, अगर हमारे जिस्म में फिजियोलॉजिकली भूख का कोई मैकेनिज़्म ना होता तो हमें कैसे पता चलता कि हमने खाना है, और अगर हमें ना पता चलता तो हम ना खाते, और अगर हम ना खाते तो हम भूखे मर जाते। तो ये कुदरत ने हमारी तख्लीक में ये चीज़ें फिजियोलॉजिकली डाल दी। तो इसी तरह इमोशंस की भी फिजियोलॉजिकल साइड है। एक लफ्ज़ यूज़ होता है the limbic system, जिसमें ब्रेन के बहुत से हिस्से हैं।
उसमें एक एमेगडला है, ये कॉम्प्लेक्स न्यूक्लियर मैस है, यानी लोथड़ा कह लें चीज़ है जुड़ी हुई ब्रेन के अंदर। इसके अंदर और बहुत से न्यूक्लियाई और न्यूक्लियर कॉम्प्लेक्सेस हैं, यानी जुड़े हुए न्यूक्लियाई और सिंगल। ये जमा करता है इंफॉर्मेशन को बाहर से आने वाली चीज़ों के बारे में, जो हमारी सेंसेशन और सेंसरी ऑर्गन्स और कॉर्टिकल्स के ज़रिए आ रहे होते हैं, जिसमें खुशबू, जायका, अंदर की गट फीलिंग, जिस्म के अंदर की इंडोक्रीन प्रोसेसेस के हमारे ग्लैंड्स में और हमारे जिगर में और सब में क्या हो रहा है, इन सारे नॉलेज को ये इकट्ठा करके बाहर से आने वाले नॉलेज के साथ जमा करता है। तो ये काफ़ी कॉम्प्लेक्स प्रोसेसिंग यूनिट है। खौफ खाने वाली सिचुएशन में जहाँ की खौफ वाली सूरत हाल हो, थ्रेटनिंग हो, एमिगडला जो है वो एक्टिवली फियर को प्रोड्यूस करता है, तो वो एक्टिवेट हो जाता है और उससे हमारे अंदर एक अलर्टनेस की, विजिलेंस की, बाखबरी की हालत हो जाती है, जो ज़रूरी है खौफ की हालत, आ, जो हमारे जिस्म को तैयार करती है कि या लड़ाई करो या फरार हो, भागो यहाँ से। और ये क्यों ज़रूरी है? इसलिए कि हम अपने आप को बचा सकें। अब मैंने पीछे अपने किसी लेक्चर में आपको टर्किश ड्रामा दिखाया था। यू वांट टू अंडरस्टैंड कि इमोशंस किस तरह अंदर से अराउज़ करते हैं। मसलन गुस्से में चेहरे का रंग बदलता है, सांस तेज़ी से चलने लगती है क्योंकि बॉडी तैयार हो रही है एक्शन के लिए। सैडनेस में सांस स्लो हो जाती है, हाथ पांव ढीले हो जाते हैं क्योंकि आपने एक्शन नहीं करना, आपने अंदर से उसको संभालना है अपनी उदासी को। खुशी में गले लगाना है या खुशी में दौड़ के कोई काम करना है तो एक्साइटमेंट आने की ज़रूरत है, तो बॉडी एक्टिव हो जाती है। अच्छा, अब इसमें जो ब्रेन आपको नज़र आ रहा है, इसमें लिम्पिंग सिस्टम जो है, थैलेमस, हाइपोथैलेमस, हिप्पोकैम्पस और एमिगडला, ये सारे जगहें दिखाई गई हैं और इनको इंफॉर्मेशन कहाँ से आ रही है? ब्रेन के तमाम एरियाज से, सेंसरी से भी, ऑक्यूलर यानी जहाँ से आंखें हैं, जो सूंघने के हिस्सा है, जो हमारी मूवमेंट के हिस्सा है, जो हमारे ब्रेन में हेयरिंग की है, ये ऑक्सीपिटल लोब जो कि विजन को प्रोसेस करती है, उधर से भी आ रही है इंफॉर्मेशन। और फिर वो इस सारे को जिस्म के अंदर की भी लेता है, बाहर की भी लेता है और उसको प्रोसेस करके आपके इमोशंस अंदर होने वाली और बाहर होने वाली दोनों चीज़ों को जमा करके आपको इमोशन का एक्सपीरियंस देते हैं। और इसमें Physiological arousal का बहुत रोल है। कभी कोई चीज़ याद आए तो आप उदास हो सकते हैं, कभी कोई चीज़ याद आए तो आप खुश हो सकते हैं, कभी कोई आवाज़ सुन के कुछ याद आ जाए तो आप खुश हो सकते हैं, और कभी आपकी बॉडी के अंदर से जो हो रहा होता है वो आप कह रहे होते हैं इस वक्त मैं इसलिए।
उदास हूँ या गुस्से में हूँ या डिस्गस्ट में हूँ कि मैंने गंदी चीज़ क्यों खा ली मसलन, तो आपके अंदर का सिस्टम भी बता रहा होता है कि अब रुक जाओ, आप थक गए हो, तो आप अपने ऊपर एक ख़ास इमोशन फील करते हैं और आप उसके हिसाब से जो है अपनी बॉडी को आराम देते हैं, एक्शन में लेके जाते हैं और ख़ुद को समझते हैं। अपने इमोशंस को समझने के लिए ब्रेन आपकी पूरी हेल्प करता है और ये हमारी ज़िंदगी गुजारने के लिए इन इमोशंस की बहुत अहमियत है। इसीलिए लोग जब कहते हैं जज्बाती होके ना सोचो, गैर जज्बाती होके सोचो, इमोशन सर्वाइवल के लिए ज़रूरी हैं।